Hello everyone, welcome back my YouTube channel. आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, मेरा आप लोगों से अनुरोध है कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक और कमेंट अवश्य करें। और जो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं उनसे मेरा यह अनुरोध है कि Video को लोगों में शेयर अवश्य करें। दोस्तों, हर बार की तरह इस बार भी हम आए हुए हैं अपने चैनल पर एक नई कहानी के साथ में। पर उससे पहले एक अनुरोध आप लोगों से अवश्य है कि प्लीज़ आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करके मेरा सपोर्ट करें। दोस्तों, कहानी शुरू करते हैं आप लोगों का अधिक समय ना लेते हुए। दोस्तों, कहते हैं कि इन दिनों पितरों का दिन चल रहा है। इन दिनों में ना तो कोई खरीदारी करते हैं और ना ही कोई शुभ कार्य किए जाते हैं, क्योंकि पितरों का दिन शोक के दिन के रूप में मनाया जाता है। इन दिनों में पितरों को खुश करने के लिए पितरों को पितरों का तर्पण आदि आदि किया जाता है, उन्हें जल दिया जाता है, ऐसे पितरों की पूजा पाठ की जाती है। ऐसे में हमारे पितृ हमसे खुश होते हैं और जब हमसे खुश होते हैं तब वह हमें आशीर्वाद देते हैं। पर यह भी मान्यता है कि इन दिनों में कुछ चीज़ों की खरीदारी करने पर हमारे पितृ खुश होते हैं, क्योंकि उन चीज़ों की खरीदारी को देखकर हमारे पितृ हमसे खुश होते हैं और हमारे लिए अपना आशीर्वाद भी देते रहते हैं। दोस्तों, हम लोगों के साथ में जो हमारे बड़े यहाँ से चले गए हैं वह साल भर में एक बार <clears throat> धरती पर आते हैं और यह समय सिर्फ उन्हीं के लिए किया जाता है। इन दिनों में हमारे जो पितृ हैं उनकी पूजा पाठ हमें अवश्य करनी चाहिए। कहते हैं, यह भी मान्यता है कि अगर पितरों की पूजा पाठ ना करो तब वह हमसे नाराज हो जाते हैं और हमें कष्ट देते हैं। दोस्तों, अगर साल भर में एक बार पंद्रह सोलह दिनों के लिए हमारे पितृ धरती पर आते हैं तो हमको अवश्य उनकी पूजा अर्चना करनी चाहिए, उनका तर्पण करना चाहिए, दान पुण्य करना चाहिए। ऐसा करने से हमारे पितृ खुश होते हैं और यह जो हम दान पुण्य करते हैं यह सब हमारे पितरों के पास ही जाता है, जिससे कि वह हमें आशीर्वाद के रूप में मिलता है। दोस्तों।
हमारे पितृ जब जाते हैं तो हमारे लिए बहुत सारी चीज़ें छोड़ जाते हैं और चीज़ों से तो खैर इतना कोई वो नहीं होता, लेकिन सबसे बड़ा, सबसे बड़ी ज़रूरत की चीज़ जो होती है वह हमारे पितरों का आशीर्वाद होता है। हमारे पितरों के आशीर्वाद से बढ़ करके कोई भी धन दौलत नहीं है, क्योंकि उन्हीं के आशीर्वाद से हम इस पृथ्वी पर रह करके सुख दुख भोगते हैं। इसलिए हमारे पितरों का आशीर्वाद हमें अवश्य मिलना चाहिए और हमारी यह कोशिश होनी चाहिए कि हम जब तक हमारे पितृ जिंदा रहें तब तक हम उनकी अधिक से अधिक सेवा करें, ताकि उनको ऊपर जाने में कोई कष्ट ना हो। दोस्तों, यह तो ईश्वर ईश्वर के द्वारा बनाया हुआ नियम है। कभी हर एक इंसान को कभी ना कभी ऊपर जाना होता है, लेकिन जब तक जीवन होता है तब तक हमारे छोटे जब हमारी सेवा करते हैं तो हमारे बड़े खुश होकर के ऊपर जाते हैं। उनको भले हो उनकी शारीरिक तकलीफें हों, लेकिन अगर बड़ों छोटों ने उनका दिल नहीं दुखाया है तब वह हमें आशीर्वाद दे करके ही जाते हैं। इसलिए साल भर में एक बार पितरों का समय अवश्य आता है और वह धरती पर आते हैं तो हमें उनकी पूजा अर्चना करनी चाहिए, दान पुण्य करके उनको खुश करना चाहिए, उनका तर्पण करना चाहिए, उन्हें उतने पंद्रह सोलह दिन तक जल अर्पित करनी चाहिए। दोस्तों, यह रही आज की एक छोटी सी कहानी। हम फिर मिलते हैं आप लोगों से अपनी अगली Video में। तब तक के लिए नमस्कार। चैनल में अंतिम समय तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।